हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे UPSSSC PET के सिलेबस के फर्स्ट टॉपिक के बारे में, जो है हमारा हड़प्पा यानी कि सिंधु सभ्यता। अब ये जान लेते हैं कि ये सिंधु सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता कब से कब तक चला था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक चला था। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता कब से कब तक चला था, तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। ये UP UPSSSC PET के सिलेबस के फर्स्ट टॉपिक है। तो इसमें हम आगे आप क्वेश्चन देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, उसकी तैयारी इसी प्रकार से करनी होगी। तो यहाँ पे देखते हैं कि क्वेश्चन क्या बनता है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। तो इसके ऑप्शन में देख लेते हैं, अट्ठाईस सौ ईसा पूर्व, दो हज़ार ईसा, अट्ठाईस सौ ईसा पूर्व से दो हज़ार ईसा पूर्व, पैंतीस सौ ईसा पूर्व से अठारह सौ ईसा पूर्व, पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। ऑप्शन डी है निश्चित नहीं हो सका है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, आप लोग ध्यान से देखिए, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर भी जरूर करें। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। ऑप्शन में है मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, ऑप्शन डी है ग्रीक की सभ्यता। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ग्रीक की सभ्यता। जो सिंधु घाटी की सभ्यता सभ्यता थी वो ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी, मतलब कि उसके आसपास की सभ्यता नहीं थी। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो समकालीन सभ्यता नहीं थी तो यहाँ पे हो जाएगा आंसर ग्रीक की सभ्यता। और इसमें है कि मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, ये जो तीनों सभ्यता है उसके साथ में सिंधु घाटी की सभ्यता, ये चार सभ्यता विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता मानी जाती है। विश्व की अगर पूछा जाए कि विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी है, तो विश्व की सबसे पुरानी चार सभ्यताएं हैं, वो है सिंधु घाटी की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता और मेसोपोटामिया की सभ्यता। इसमें ग्रीक की सभ्यता नहीं आती है। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी, यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ से कहाँ तक फैली हुई थी। ऑप्शन है, ऑप्शन ए है पंजाब, दिल्ली और जम्मू कश्मीर, ऑप्शन बी है राजस्थान, बिहार, बंगाल और उड़ीसा, ऑप्शन सी है पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल, और ऑप्शन डी है पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। तो इसका राइट आंसर है option number D. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक लेकर सिंधु घाटी की सभ्यता फैली हुई थी।
तो ये याद रखने वाली चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कहाँ से कहाँ तक फैली हुई थी। क्वेश्चन कोई भी पूछ सकता है, किसी भी तरीके से पूछ सकता है, इसी भी क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन उठा के दे सकता है या तो क्वेश्चन को बदल के दे सकता है। तो आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। आगे क्वेश्चन कौन सा है? फोर्थ क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो ऑप्शन ए है सुरकोटदा, ऑप्शन डी है वड़ावली, ऑप्शन सी है मांडा, ऑप्शन डी है कालीबंगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सुरकोटदा। जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी उसमें जो सुरकोटदा नामक स्थान है वहां पे घोड़े के अवशेष मिले थे, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा Surkotada, option number A. Next question है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो कालीबंगन किस प्रदेश में है, यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है गुजरात, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राजस्थान। इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। कालीबंगन कहाँ पर है? राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल के मुहरों मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? मुद्राओं कौन सा पदार्थ था जिसे यूज किया गया था उस टाइम में? ऑप्शन ए है सेल खड़ी, ऑप्शन बी है कांसा, ऑप्शन सी है तांबा, ऑप्शन डी है लोहा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सेल खड़ी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान से याद करके रखिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उस टाइम में मुद्रा का प्रयोग, मुद्रा बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता था? तो उस टाइम में सेलखड़ी का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? ऑप्शन है कांस्य युग, ऑप्शन बी है नौपाषाण युग, ऑप्शन सी है पूरा पाषाण युग, ऑप्शन डी है लौह युग। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कांस्य युग। हड़प्पा सभ्यता में हड़प्पा सभ्यता को कौन सा युग कहा जाता है? तो इसे कांस्य युग भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिए। आगे देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए है व्यापार, ऑप्शन बी है पशुपालन, ऑप्शन सी है शिकार, ऑप्शन डी है कृषि। तो यहाँ का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए व्यापार। यहाँ के लोग व्यापार ज़्यादा करते थे, यहाँ के लोग शहरी हुआ करते थे, इसलिए इसका right answer option number A व्यापार हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे? ग्रामीण थे या शहरी थे या यायावर या खानाबदोश थे या जनजातीय थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शहरी। हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। यहाँ पे अच्छी सड़कें हुआ करती थी, गलियाँ हुआ करती थी, पक्के मकान हुआ करते थे, यहाँ के लोग व्यापार किया करते थे, इसलिए हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे हुए? शहरी हुए।
और आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। दसवां क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो ऑप्शन है ए ईंट से, ऑप्शन बी है बांस से, ऑप्शन सी है पत्थर से, ऑप्शन डी है लकड़ी से। तो वहाँ के लोग शहरी हुआ करते थे और बहुत ही आगे बढ़े हुए लोग थे, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ईंट से। सिंधु सभ्यता के लोग ईंट के द्वारा घर बनाया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो ऑप्शन है, ऑप्शन ए है मुद्राएं, ऑप्शन बी है कांसे के औजार, ऑप्शन सी है कपास, ऑप्शन डी है जौ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कपास। हड़प्पावासी सबसे ज़्यादा उत्पादन कपास के, कपास का किया करते थे। अब आगे, आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। बारहवां नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्वानों, विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? ऑप्शन है sir John Marshall, option B है R D Banerjee, option C है ए कनिंघम, ऑप्शन डी है दयाराम साहनी। इसका राइट आंसर है option number D Dayaram Sahni. Important question है कि निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो सर्वप्रथम खोज करने वाले कौन थे? दयाराम साहनी जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कौन सा था सिंधु सभ्यता का? तो इसका ऑप्शन ए है कालीबंगन, ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है रोपड़, ऑप्शन डी है मोहनजोदड़ो। इसका राइट आंसर है option number B Lothal. Sindhu घाट सिंधु घाटी का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कहाँ पर था? यहाँ का बंदरगाह लोथल में था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी बार ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चौदहवां क्वेश्चन है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोगों, लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? तो इसका ऑप्शन है, ऑप्शन ए है कालीबंगन में, हड़प्पा में, चन्हूदड़ो में, लोथल में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी लोथल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? वो किन वर्गों में बटा हुआ था हड़प्पा कालीन समाज? तो ऑप्शन है शिकारी, पुजारी, किसान और क्षत्रिय। ऑप्शन बी है विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। ये चार भागों में उनका समाज बटा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? ऑप्शन ए है हड़प्पा सभ्यता, ऑप्शन बी है सिंधु सभ्यता, ऑप्शन सी है सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि हम बार बार ये बोलते आ रहे हैं कि सिंधु सभ्यता का, सिंधु सभ्यता को ही हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। तो इसका सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या हो जाएगा? हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता ही सिंधु सभ्यता है, यही ध्यान रखिए कि दोनों अलग अलग चीज़ें नहीं हैं, सिंधु सभ्यता कहिए या हड़प्पा सभ्यता कहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी क्या दूसरा वाला, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1921 ईस्वी में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई है, किस वर्ष में हुई है, तो 1921 ईस्वी में हुई है। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? उन्हें अश्वमेध की जानकारी थी, गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर स्थिर नहीं थी। तो इसमें उक्ति कौन सी सही है? तो इसमें ऑप्शन सी, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, उनके सभ्यता के समय में उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था, तो ये वाली उक्ति सही हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति डैश थी, क्या थी? तो उचित समतावादी, वर्ण आधारित, दास श्रमिक आधारित, जाति आधारित। तो उन राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उचित समतावादी। हड़प्पा सभ्यता के लोगों की सामाजिक पद्धति उचित समतावादी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पूरा स्थल को कहा गया है? ऑप्शन ए है हड़प्पा, ऑप्शन बी है मोहनजोदड़ो, ऑप्शन सी है कालीबंगा, ऑप्शन डी है लोथल। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Mohenjodaro. Next question है, बाईसवां क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो ऑप्शन है वर्गाकार, आयताकार, त्रिभुजाकार, गोलाकार। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, त्रिभुजाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित कीजिए, यानी कि मिलान करना है यहाँ पर। यहाँ पे देख लेते हैं, एक साइड स्थल दिए हुए हैं और सेकेंड साइड नदी दी हुई है, किस नदी के किनारे कौन सी कौन सा जगह बसा हुआ था। तो यहाँ पर ऑप्शन ए में देखते हैं हड़प्पा दिया है, बी में मोहनजोदड़ो, सी में लोथल, डी में कालीबंगा। ये किससे किससे मिलान होते हैं? तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि हड़प्पा जो हड़प्पा स्थल था, जो स्थान था, हड़प्पा स्थान था, कहाँ पर था? वो रावी नदी के किनारे था, तो इसका इसी से मिल जाएगा। और मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित था? तो ये, ये भी ये सीधे ही मिलेगा, सिंधु नदी के किनारे स्थित था। और लोथल, लोथल ये भी भोगवा नदी के किनारे स्थित था। और कालीबंगा जो था वो घग्गर नदी के किनारे बसा हुआ था। तो इसमें पूरा सही सही दिया हुआ है, हड़प्पा रावी नदी के किनारे, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, और लोथल भोगवा नदी के किनारे, और कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे बसा हुआ था। ये याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ मिलता है? ऑप्शन है रोपड़, लोथल, कालीबंगा, बड़ावली। इसका राइट आंसर है option number C Kalibangan.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? ऑप्शन है कालीबंगा, चन्हुदड़ो, मोहनजोदड़ो, बड़ावली। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कालीबंगा। यहाँ पे सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण कालीबंगा से मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? इसका ऑप्शन देख लेते हैं, पंजाब, ऑप्शन बी है सिंध, ऑप्शन सी है गुजरात, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिंध। जो मोहनजोदड़ो है वो सिंध में, सिंध प्रांत में बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वृहत सबसे बड़ा स्नानागार कहाँ पर पाया गया है सिंधु सभ्यता में? तो ऑप्शन है, ऑप्शन ए है मोहनजोदड़ो में, ऑप्शन बी है हड़प्पा में, ऑप्शन सी है लोथल में, लोथल में, ऑप्शन डी है कालीबंगा में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मोहनजोदड़ो में। सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार कहाँ पाया गया? मोहनजोदड़ो में। दोस्तों हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपना ख्याल रखें। Thank you.